स्वागत है स्टूडेंट्स। यहाँ पे क्वेश्चन है कि A disc of mass 10 gram is kept floating horizontally by throwing 10 marbles per second against it from below. If the mass of each marble is 5 gram, what will be, uh, velocity with which the marbles are striking the disc? Assume that the marbles strike the disc normally and rebound downwards with the same speed. ठीक है, तो देखो यहाँ पे एक डायग्राम हम लोग, अ, पहले ड्रॉ कर लेते हैं। सपोज करो कि एक disc ड्रॉ कर लेते हैं। ठीक है, ये एक तरह का ऐसे disc है जो हवा में क्या हो रहा है, फ्लोट हो रहा है। और ये फ्लोट क्यों हो रहा है, क्योंकि जो इसका वेट है वो किधर लगेगा, डाउनवर्ड। वेट कितना लगेगा, एम जी। तो जब हम लोग यहाँ पर जो marbles को स्ट्राइक कराएँगे, marbles को थ्रो करेंगे नीचे से, तो marbles जा कर के इससे टकराएगा। सपोज करो कि we speed के साथ इस तरह से टकराएगा और टकराने के बाद ये वापस लौट जाएगा we speed से। ठीक है, और एक सेकेंड में, एक सेकेंड में यहाँ पर 10 marbles जो है ना स्ट्राइक कर रहा है इसको। एक सेकेंड में 10 marbles यहाँ पे स्ट्राइक कर रहा है इस पार्टिकल, अ, इस disc को। ठीक है, एक सेकेंड में 10 marbles इसको स्ट्राइक कर रहा है और ये, अ, ऊपर velocity v से स्ट्राइक किया और टकराने के बाद rebound कर गया v velocity के साथ। ये क्वेश्चन में लिखा हुआ था। तो इसके स्ट्राइक करने से हो क्या रहा है, तो इसके स्ट्राइक करने से क्या हो रहा है कि, अ, फोर्स अप्लाई हो रहा है। तो वो फोर्स जो होगा यहाँ पे वो हो जाएगा change in momentum upon time. D P by D T आपने न्यूटन के सेकेंड लॉ में पढ़ा होगा, तो उसमें होता है, अ, F equals to delta P upon delta T. तो पहले हम लोग यहाँ डेल्टा पी यहाँ पे निकाल लेते हैं। इसकी, इसकी वजह से चेंज इन मोमेंटम हो रहा है, marbles का मोमेंटम चेंज हो रहा है, तो इसकी वजह से क्या हो रहा है कि एक अपथ्रस्ट टाइप का एक अपवर्ड फोर्स यहाँ पे एक्ट कर रहा है और वो वेट को क्या कर दे रहा है, बैलेंस कर दे रहा है। तो ये जो फोर्स है यहाँ पर ये वेट को बैलेंस कर दे रहा है और इसकी वजह से ये हवा में फ्लोट कर पा रहा है। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर जो फॉर्मूला है उसके हिसाब से अगर हम देखें तो हमको डेल्टा पी चाहिए, तो final momentum minus initial momentum होगा। ठीक है, अब यहाँ पे जो फाइनल मोमेंटम है वो कितना है, तो ये मास इंटू velocity, लेकिन टोटल एन यहाँ पे जाएगा तो उसको बाद में देखते हैं। तो एक का निकाल लेते हैं, mass into velocity final momentum minus marbles का मास 5 ग्राम है, तो इसको सपोज करो कि, आ, स्मॉल एम से हम दिखाते हैं और जो disc का मास है उसको कैपिटल एम से दिखा रहे हैं। ठीक है, तो disc का मास कैपिटल एम जी कर दिया हमने। ठीक है, disc का मास कर दिया कैपिटल एम जी और marbles का मास स्मॉल एम। तो मास इंटू velocity क्या हो गया, final momentum minus initial momentum ऊपर की तरफ है तो उसको नेगेटिव साइन ले लो, सो माइनस एम वी, क्योंकि दोनों का डायरेक्शन ऑपोजिट है तो एक को प्लस दूसरे को माइनस। तो M V plus M V क्या हो जाएगा, टू एम वी। तो यहाँ चेंज इन मोमेंटम कितना है, एक मार्ग-, marble का टू एम वी, और सपोज करो कि टाइम अगर हम यहाँ पे वन सेकेंड ले रहे हैं तो एक सेकेंड में कितना marble strikes कर रहा है, दस marble strikes कर रहा है। तो जो फोर्स होगा that will be equals to delta P upon delta T. तो two M V upon one second into N number of marbles जो स्ट्राइक करेगा एक सेकेंड में। क्लियर है? तो यहाँ से टू इंटू एम का वैल्यू पाँच ग्राम था तो पाँच इंटू दस का पावर माइनस तीन के जी में चेंज कर देंगे। वी हमको नहीं पता है, अपॉन वन इंटू एक सेकेंड में दस marble तो इंटू टेन, तो पाँच दूनी दस और यहाँ दस सौ हो जाएगा। तो हंड्रेड इंटू दस का पावर माइनस तीन, तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा zero point one, zero point one newton का फोर्स यहाँ अप्लाई हुआ, ठीक है। तो चलो अब देखो फोर्स तो हमको पता चल गया जीरो पॉइंट वन न्यूटन है। मास ऑफ द disc कितना था, दस ग्राम, सो दस इंटू दस का पावर माइनस तीन के जी, ठीक है। अच्छा यहाँ वी भी रहेगा ना, छूट गया वी, सॉरी। तो यहाँ पे इंटू वी, तो ये आ जाएगा zero point one times of V, तो zero point one times of V यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो जीरो पॉइंट वन वी क्या आ गया न्यूटन में फोर्स, और मास ऑफ disc कितना है दस ग्राम, सो दस इंटू दस का पावर माइनस तीन के जी इंटू जी का वैल्यू हम ले लेते हैं, सपोज करो कि नाइन पॉइंट एट ले लेते हैं। तो यहाँ से हमको ये जो डेसिमल है इसको उधर भेज दो, सो दस इंटू दस का पावर माइनस तीन into nine point eight upon zero point one, तो ये डेसिमल यहाँ से हट जाएगा और ये हो जाएगा नाइन एट्टी इंटू दस का पावर माइनस तीन, तो इसको हम लिख देंगे zero point nine eight metre per second. इस हिसाब से ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को बनाना था, बहुत आसान मेथड हम आपको बताया। Thank you so much for watching.